हाय, कैसे आप लोग? बढ़िया, ग्रेट। हम लोग आज ट्वेल्थ के शानदार लेक्चर में आ गए हैं, इलेक्ट्रोस्टैटिक्स। बहुत मजा आएगा। फंडा तो क्लियर करूंगा ही, प्रॉब्लम भी बनाने के कई सारे आइडिया दूंगा। एक लाइन में सवाल कैसे बनता है, मजा आएगा तुझे। तो बात करेंगे इलेक्ट्रोस्टैटिक्स लेक्चर नंबर वन, और इस टॉपिक में बेसिकली आज जो बात होगी ना, वो इलेक्ट्रिक चार्ज से रिलेटेड बात होगी। तो सबसे पहले थोड़ा इंट्रोडक्शन कर लेते हैं हम लोग इलेक्ट्रोस्टैटिक्स का। जो पढ़ाई करेंगे ना, वो चार्ज के बारे में पढ़ाई करेंगे आज। किसके बारे में पढ़ाई करेंगे? चार्ज के बारे में। तो चार्ज को दो तरह से स्टडी कर सकते हैं। कैसे कैसे भाई? तो कहता है एक तरीका है चार्ज को पढ़ने का, at rest study of charge, यानी चार्ज को जब पढ़ाई करेंगे ना, study of study of charge at rest, यानी चार्ज को रेस्ट में मान के चार्ज की पढ़ाई कर सकते हैं और चार्ज को मोशन में मान के पढ़ाई कर सकते हैं। तो बोलता है चार्ज को जब रेस्ट में मान के पढ़ाई करेंगे तो उसको हम लोग बोलते हैं इलेक्ट्रोस्टैटिक्स, और चार्ज को अगर मोशन में मान के पढ़ेंगे तो उसको बोलेंगे इलेक्ट्रोडायनामिक्स। स्टैटिक्स मतलब रेस्ट यानी अस्थिर, यानी जहां चार्ज को रेस्ट में मान के पढ़ाई करेंगे वो हो गया इलेक्ट्रोस्टैटिक्स, और जहां पर चार्ज को मोशन में मान के पढ़ाई करेंगे वो हो डायनामिक्स, मतलब गति की, यानी चार्ज गति में आ जाएगा, यानी मोशन में आ जाएगा, वहां जो स्टडी करेंगे ना चार्ज के बारे में वो होगा इलेक्ट्रोडायनामिक्स। इसमें क्या पढ़ेंगे, इसमें क्या करें पढ़ेंगे, दोनों की बात कर लेते हैं। इलेक्ट्रोडायनामिक्स मतलब हुआ जैसे कि current electricity, yes, current electricity, current electricity बाद में हो जाएगा, इसी का आगे हो जाएगा। करंट अगर किसी वायर में जाएगा तो मैग्नेटिक फील्ड पैदा करेगा, तो हो जाएगा magnetic, magnetic effect of current पढ़ेंगे। उसी में जाएंगे बाद में तो ईएमआई पढ़ेंगे, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन पढ़ेंगे।
एसी पढ़ेंगे, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव पढ़ेंगे। तो ये सब टॉपिक इलेक्ट्रोडायनामिक्स में आ जाएगा। मैग्नेटिज्म पढ़ेंगे, मैग्नेट, मैग्नेटिज्म, तो ये सब टॉपिक आ जाएगा इलेक्ट्रोडायनामिक्स में। और यहाँ हम लोग जो बात करेंगे वो हो जाएगा इलेक्ट्रोस्टैटिक्स, यानी study of charge at rest. अब एक सवाल उठता है कि तभी से चार्ज चार्ज का रट लगाए जा रहे हैं और चार्ज को तो समझ ही नहीं रहे कि है क्या चीज है। तो सबसे पहले चार्ज को समझ लेते हैं ठीक से, बहुत मजा आएगा। इसमें क्या क्या पढ़ेंगे वो भी बता दूं क्या। इसमें हम लोग पढ़ेंगे Coulomb's law, C O U L O M B S. पहले पढ़ेंगे कूलम्स लॉ, थोड़ा इंट्रोडक्शन हो जाता है। कूलम्स लॉ के बाद हम लोग पढ़ेंगे इलेक्ट्रिक फील्ड, इलेक्ट्रिक फील्ड पढ़ेंगे। उसके बाद इसमें गॉस लॉ पढ़ेंगे, गॉसेस लॉ पढ़ेंगे। उसके बाद पढ़ेंगे electric, electric potential, electric potential, electric potential energy, इसी में इलेक्ट्रिक पोटेंशियल और इलेक्ट्रिक पोटेंशियल एनर्जी ये भी पढ़ाई करेंगे इसी में। इसी में डायपोल की पढ़ाई करेंगे हम लोग। तो ये सब इलेक्ट्रोस्टैटिक्स में आ जाएगा। तो सबसे पहले हम लोग चार्ज को समझ लेते हैं कि ये चार्ज आखिर है क्या भाई, जो पढ़ाई करने वाले हैं। तो जो जिस चार्ज की बात करेंगे ना, समझते हैं इसको। एक मिनट, कहाँ भाग गया, भाग गया, कोई बात नहीं। बहुत शानदार एग्जाम्पल से समझाता हूं मैं। अच्छा, मानते हैं कि एक हुआ मास, यस, और दूसरा है चार्ज। दोनों को एक शानदार रिलेशन में बांध देता हूं। मास को हम मान लेते हैं पास, एक स्टूडेंट है जो पास है यानी मास है, और दूसरा स्टूडेंट है जो फर्स्ट डिवीजन है, फर्स्ट डिवीजन और पास। अब देखते हैं दोनों में क्या अंतर है। अच्छा एक बात बताओ, जो स्टूडेंट पास होगा क्या वो फर्स्ट डिवीजन होगा? जो स्टूडेंट पास होगा क्या वो फर्स्ट डिवीजन होगा? यस सर, हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता है। अच्छा, लेकिन जो फर्स्ट डिवीजन करेगा वो, यानी जो फर्स्ट डिवीजन करेगा वो पास जरूर होगा। इसका मतलब हुआ पास करेगा तो फर्स्ट डिवीजन हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता है, लेकिन अगर फर्स्ट डिवीजन किया तो पास जरूर होगा। भाई समझ में आ गया? नहीं समझ में आ गया? इसका मतलब हुआ कि अगर बॉडी के पास मास है, जैसे एक बॉडी है इसके पास मास है, तो क्या इसमें चार्ज होगा? तो बोलता हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता है। लेकिन अगर इस बॉडी पर चार्ज है तब? यस, जब चार्ज है तो मास जरूर होगा। यानी किसी बॉडी पर चार्ज होना यह साबित करता है कि उस बॉडी में मास जरूर होगा। इसीलिए कहा जाता है कि charge is a convincing proof of mass, यानी चार्ज होना मास की ठप्पा लगा देता है, गारंटी दे देता है। क्लियर हो गया? इसीलिए बोलते हैं चार्ज इज एवरीवेयर, यानी जहां मास है वहां चार्ज की संभावना बढ़ सकती है। देखते हैं क्या है। बोलता है charge is intrinsic, intrinsic property like mass, मतलब यानी सबसे लास्ट प्रॉपर्टी है, यानी इसके बाद और कोई चीज नहीं रह जाता है उसको, उसको एक्सप्लेन करने के लिए, लास्ट वाला है। Always existence along with particles, इसीलिए चार्ज का जब डिफिनेशन देते हैं ना तो बोलते हैं charge is a property associated with mass due to which it produces electrical and magnetic effect. Clear हो गया? वो डिफिनेशन को देखना चाहोगे तो देख लो डिफिनेशन को, ये है देखो लिखा हुआ, कहता है charge is the property associated with, charge is the property, यानी प्रॉपर्टी मतलब गुण, चार्ज एक गुण है, हाँ, एसोसिएटेड मतलब संबंधित, एसोसिएटेड का मतलब हिंदी मीडियम का बच्चा भी नहीं है। देखो हिंदी और अंग्रेजी पर दिमाग नहीं खर्चा करोगे, ये फिजिक्स है ना इंग्लिश है ना हिंदी है, ये तो फिजिक्स है बाबा, तो हिंदी अंग्रेजी चलते रहेगा, डोंट वरी डोंट माइंड, जिसको जो जो आसानी लगे वो समझ में उस लैंग्वेज को पकड़ेगा। Charge is the property associated, associate मतलब संबंधित, एसोसिएटेड विथ मैटर, मैटर मतलब पदार्थ, पदार्थ यानी मास, और ड्यू टू, ड्यू टू हुई, ड्यू टू मतलब जिसके कारण, it produces and experiences, produce मतलब पैदा करना और एक्सपीरियंस मतलब अनुभव करना, electrical and magnetic effect. Clear है? अब वहां पर बोले थे कि चार्ज को दो तरह से स्टडी करेंगे। क्या बोले थे? चार्ज को दो तरह से स्टडी करेंगे। तो अब देखेंगे कि चार्ज अगर रेस्ट में होगा तो क्या होगा और चार्ज अगर मोशन में होगा तो क्या होगा, ये दोनों देख लेते हैं हम लोग, एक एक करके समझते हैं हम लोग। देखो चार्ज को स्टडी हम लोग कर रहे हैं। चार्ज दो बात हो सकते हैं, चार्ज हो सकता है रेस्ट में, है ना, और चार्ज हो सकता है मोशन में। तो मोशन में भी दो तरह की बात हो सकती है, एक होगा जैसे यहाँ पर रेस्ट में है और दूसरा होगा मोशन में है और v बराबर v बराबर कांस्टेंट, यानी मोशन में है कांस्टेंट वेलोसिटी के साथ, और दूसरा है मोशन में है लेकिन वेलोसिटी बराबर कांस्टेंट नहीं है।
ठीक से, ठीक से ध्यान से कंसंट्रेट करना है, कांस्टेंट नहीं, यानी इस बार इसमें एक्सेलरेशन बराबर जीरो है, यानी वेलोसिटी कांस्टेंट रहेगा तो एक्सेलरेशन बराबर जीरो होगा। समझ में आ रहा है बात? और यहाँ acceleration is equal to zero नहीं होगा। तो ये तीन सिचुएशन आता है। तो कहता है चार्ज अगर रेस्ट में रहेगा, चार्ज अगर रेस्ट में रहेगा तो इस केस में प्रोड्यूस होगा, produce electric field only, produces electric field only, सिर्फ इलेक्ट्रिक फील्ड ही पैदा करेगा। सब रिटर्न नोट मिल जाएगा। एक बात ध्यान देना, पढ़ाई स्टार्ट करने से पहले जो हमारा हैंड रिटन नोट्स है, वाह, पूरे हिंदुस्तान में सबसे बेहतरीन है, वैसा तो हो ही नहीं सकता किसी का। यकीन नहीं हो रहा है ना, देख लेना सबका मिला के। तो उस हैंड रिटन नोट को सामने रखना है और उसको सामने और तुम यहाँ देखते जाना और पढ़ते जाना, बहुत इंजॉय करेंगे और मजा भी आ जाएगा। उसका एक एक लाइन याद कर जाना है, कोई भी सवाल नहीं छूटेगा। बोर्ड का तो कोई बात ही नहीं है, आईआईटी हो या मेडिकल हो, मजा आ जाएगा। तो चार्ज अगर रेस्ट में रहेगा तो क्या होगा, प्रोड्यूस करेगा सिर्फ इलेक्ट्रिक फील्ड, ई मतलब इलेक्ट्रिक फील्ड ओनली। और चार्ज अगर कांस्टेंट वेलोसिटी से जाएगा तो इसमें जो प्रोड्यूस होगा, प्रोड्यूस करेगा, प्रोड्यूस, प्रोड्यूसेस करेगा, इलेक्ट्रिक फील्ड भी करेगा और मैग्नेटिक फील्ड भी करेगा। इलेक्ट्रिक फील्ड को मैं ई से डिनोट किया हूं, मैग्नेटिक फील्ड को बी से। इलेक्ट्रिक फील्ड और मैग्नेटिक फील्ड दोनों पैदा करेगा, यानी चार्ज अगर रेस्ट में है तो सिर्फ इलेक्ट्रिक फील्ड, और चार्ज अगर कांस्टेंट वेलोसिटी से जाए तो इलेक्ट्रिक फील्ड और मैग्नेटिक फील्ड दोनों प्रोड्यूस करेगा। क्लियर है? तीसरा है चार्ज अगर कांस्टेंट वेलोसिटी से जाएगा तो, तो ये तो हो गया, वेरिएबल वेलोसिटी जाएगा तो, तो कहता है इस केस में इलेक्ट्रिक फील्ड भी पैदा करेगा, वेरी गुड, मैग्नेटिक फील्ड भी पैदा करेगा। एक और बात होगा, और वो कहता है कि रेडिएट करेगा एनर्जी। क्या करेगा? रेडिएट, रेडिएट, रेडिएट मतलब निकालता है, इमिट करता है एनर्जी, एनर्जी। इसी को तो हम लोग बोलते हैं इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव। यानी चार्ज अगर एक्सेलरेटेड होगा, यानी accelerated charge produces electromagnetic wave. यानी हम लोग जो मोबाइल में यूज कर रहे हैं ना इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव, ये कहां से पैदा होता है? तो एक्सेलरेटेड चार्ज, एलसी ऑसिलेशन पढ़ाऊंगा तुझे बाद में। Accelerated charge produces electromagnetic wave, यानी इलेक्ट्रिक फील्ड भी, मैग्नेटिक फील्ड भी और एनर्जी भी रेडिएट करेगा। तो तीनों क्लियर है। चार्ज रेस्ट में होगा तो इलेक्ट्रिक फील्ड वन प्रोड्यूस करेगा, चार्ज अगर कांस्टेंट वेलोसिटी जाएगा तो इलेक्ट्रिक एंड मैग्नेटिक दोनों प्रोड्यूस करेगा, और चार्ज अगर वेरिएबल वेलोसिटी से जाएगा तो इलेक्ट्रिक फील्ड के साथ साथ मैग्नेटिक फील्ड और साथ ही साथ एनर्जी भी रेडिएट करेगा। और ये कुल मिला के जो होता है ना, इसी को बोलते हैं इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव, यानी एक्सेलरेटेड चार्ज इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव पैदा करता है। नेक्स्ट देखते हैं हम लोग, वही देखो सीट में भी लिखा हुआ है, स्लाइड में लिखा हुआ है, accelerated charge produces both electric and magnetic effect and radiate energy है। क्लियर है? नेक्स्ट करते हैं हम लोग बात। एक जगह यहाँ पर क्या हुआ, चार्ज प्रोड्यूसेस इलेक्ट्रिक एंड सब जो पता है अभी वही पर, charge produces electric and magnetic effect सब देख लेना बाद में। अब हम लोग बात करेंगे सबसे आज का जो मेन हीरो जिसको बोलते हो, यूनिट ऑफ चार्ज का। तो सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक है आज का यूनिट ऑफ चार्ज। तो चार्ज का यूनिट क्या होगा? तो चार्ज का यूनिट देखो, एक होता है एमकेएस में हो जाएगा और एक हो जाएगा सीजीएस में, और एक मेरा प्रैक्टिकल यूनिट है। ये कहाँ से आ गया भाई, ये पता नहीं कहाँ से आ गया। तो एक एमकेएस यूनिट में क्या हो जाएगा, तो कहता है कूलम्ब हो जाएगा, C O U L O M B, coulomb, और डिनोट करेंगे सी से। इसी को जैसे पढ़ाई किए थे हम लोग, कब पहले कभी पढ़े होंगे, Q is equal to I into T होता है, नहीं तो आई इंटू टी मतलब इसको कह सकते हो ampere, A M P E R D, ampere हो गया करंट का और टी हो गया टाइम यानी सेकेंड का, यानी एम्पियर सेकेंड भी हम लोग कह सकते हैं चार्ज का यूनिट है एसआई वाला। अब बच गया, अब बच गया सीजीएस यूनिट। इसमें दो तरह की बात होगी, आराम से कंसंट्रेट होकर देखना। सीजीएस यूनिट में दो बात होगी, एक होता है ईएसयू इलेक्ट्रोस्टैटिक यूनिट और एक होगा ईएमयू इलेक्ट्रोमैग्नेटिक यूनिट। पूरा लिख देता हूं मैं, इलेक्ट्रोस्टैटिक यूनिट, इलेक्ट्रोस्टैटिक यूनिट, और दूसरा हो गया इलेक्ट्रोमैग्नेटिक यूनिट, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक यूनिट यानी ईएसयू और ईएमयू। और इसका एक और नाम है फ्रैंकलिन भी बोलते हैं, फ्रैंकलिन। ये वही साइंटिस्ट है जो चार्ज पॉजिटिव और नेगेटिव होता है, इन्हीं, इन्होंने ही बताया था, तो यूनिट भी आ गया उनके नाम पर। तो ये यूनिट कब इस्तेमाल करेंगे, तब कहता है जब चार्ज अगर रेस्ट में नाम है इलेक्ट्रोस्टैटिक, यानी चार्ज अगर रेस्ट वाला बात होगी ना तब इसको इस्तेमाल करेंगे। और चार्ज अगर मोशन वाली जैसे बात होती ना मैग्नेटिक, तो चार्ज अगर मोशन में होगा तो ई वाला यूनिट इस्तेमाल करेंगे। कॉन्सेंट्रेट करोगे, वीडियो को एक दो बार देख लोगे, सब याद हो जाएगा। अब ई एस यू क्या है और ई एम यू क्या होता है, ये होता है स्टेटोकुलम। स्टेटोकुलम शॉर्ट में है, पूरा लिखेंगे तो S T A T O stato C O U L O M B statocoulomb. और ये क्या होता है, ये होता है absolute coulomb, A B C. A B C को फुल मोड क्या होगा, absolute, A B S O L U T, absolute coulomb, absolute coulomb, C O U L O M. Clear है? एक हो गया एसआई यूनिट में यानी एमकेएस में हो जाएगा कूलम। सीजीएस में दो पार्ट हो गए, एक हो गया ईएसयू, एक हो गया ईएमयू। ईएमयू है EMU, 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 ESU and EMU, electromagnetic unit and electrostatic unit. अब दोनों में रिलेशन दिखाएंगे। तीसरा एक प्रैक्टिकल यूनिट है, बताओ तो चार्ज का प्रैक्टिकल यूनिट क्या है, क्या है? F A R A, yes, D A Y, Faraday, Faraday, farad नहीं फेराडे। फेराड भी यूनिट होता है, बताएंगे कैपेसिटेंस का, कैपेसिटेंस का यूनिट होता है फेराड और चार्ज का यूनिट होता है फेराडे। बाद में बात करेंगे कैपेसिटेंस का, अभी तो चार्ज पे रहते हैं हम लोग। तो चार्ज हो गया फेराडे यूनिट, चार्ज का यूनिट फेराडे भी हो गया। अब हम सबको देखेंगे कि ये क्या है, ये क्या है, ये है क्या, सब में आपस में क्या रिलेशन है। क्लियर है? सब में देखेंगे कि आपस में क्या रिलेशन है। नेक्स्ट देखिए, कहता है एक कूलम बराबर कितना, एक कूलम बराबर कितना स्टेटोकूलम। याद रखना एक कूलम बराबर three into ten to the power nine statocoulomb, याद रख लेना इसको। दूसरा है एक कूलम बराबर कितना एब्सोल्यूट कूलम, बहुत बढ़िया, एक कूलम बराबर one by ten absolute coulomb, A B coulomb. इसका मतलब हुआ दस कूलम जब देंगे ना तो एक एब्सोल्यूट कूलम होगा।
ये बड़ा इंपॉर्टेंट है यूनिट, बहुत परेशान करता बच्चे को, ध्यान से समझना है, कंसंट्रेट करना, बहुत मजा आएगा। आ रहा है एक कूलम बराबर three into ten power nine stato coulomb और दस कूलम बराबर दस कूलम बराबर एक एब्सोल्यूट कूलम या एक कूलम बराबर one by ten absolute coulomb. लेकिन सवाल उठता है कि एक फेराड बराबर क्या, एक फेराड बराबर क्या? तो फैराडे को जरा सा ठीक से समझ लेते हैं, है ना? ठीक से कैसे? तो कहता है एक फेराड जो होता है ना, वन मोल ऑफ इलेक्ट्रॉन के चार्ज के बराबर हो जाता है। वन मोल ऑफ इलेक्ट्रॉन का चार्ज कितना? One mole of electron. तो एक इलेक्ट्रॉन पर तो हमको पता है कि चार्ज कितना होता है, और एक मोल पर इसका मतलब हुआ एवोगाड्रोज नंबर एन ए के बराबर इलेक्ट्रॉन के पास जितना चार्ज होगा वो एक फेराड होता है। बड़ा इंटरेस्टिंग चीज बता दिए सर। यस, तो ये कितना होता है? ये, ये होता है six point zero two three into ten to the power twenty three. धीरे धीरे याद हो जाएगा एवोगाड्रोज नंबर का वैल्यू। और इलेक्ट्रॉन का चार्ज कितना होता है मैग्नीट्यूड में? One point six into ten to the power minus nineteen coulomb. और ये सबको अगर गुना करेंगे तो छियानवे हजार पांच सौ कूलम हो जाता है, छियानवे हजार पांच सौ कूलम। हम्म, समझ में आया बात? दिक्कत होगा तो वीडियो को वापस दोबारा देख लेना है। यानी एक कूलम बराबर, यहां लिख देता हूं, खाली जगह क्या भरेंगे, एक coulomb is equal to three into ten to the power nine stato coulomb. यहां क्या भरेंगे, one by ten absolute coulomb. और एक फेराड बराबर छियानवे हजार पांच सौ कूलम। देखो क्या देखो, हम्म, क्या देखो, दिमाग लगा और बताओ सबसे बड़ा यूनिट कौन सा होगा चार्ज का? चार्ज का सबसे बड़ा यूनिट कौन होगा? दिमाग लगाते हैं, दिमाग लगाते हैं। एक बार समझा देता हूं। और एक coulomb is equal to three into ten to the power nine stato coulomb और एक coulomb is equal to one by ten absolute coulomb ABC, और एक फेराड बराबर छियानवे हजार पांच सौ कूलम। तो सबसे बड़ा कौन नजर आ रहा है? यानी इतना स्टेटो देंगे तो एक होगा, और ये है एक में एक बट्टा दस है, और ये उसका भी बाप निकला, एक फेराड में कूलम में भी इतना कूलम। तो सबसे बड़ा यूनिट कौन सा हुआ?
इन तीनों में तो इससे स्टेटोकुलम से तो ये बड़ा हुआ, उसके बाद इससे बड़ा ये हो गया क्योंकि इसका एक बटा दसवां भाग ये हो जाएगा, और उससे छियानवे हजार पांच सौ गुना ज्यादा है फैराड। तो सबसे बड़ा यूनिट कौन हुआ? क्लियर है? सबसे छोटा वाला यूनिट, सबसे छोटा वाला यूनिट कौन होगा? धीरे धीरे फंडा क्लियर हो जाएगा। सबसे छोटा वाला यूनिट कौन होगा? स्मॉलेस्ट यूनिट ऑफ चार्ज कौन सा? कौन सा? स्टेटोकुलम। यस, लगा दो टिक, बिल्कुल राइट, स्टेटोकुलम। छोटा यूनिट कौन सा होगा? स्टेटोकुलम। अच्छा एक बात बताओ, क्या लिखा हुआ है? Find charge of electron in ESU, यानी इलेक्ट्रोस्टैटिक यूनिट में चार्ज ऑफ इलेक्ट्रॉन को एक्सप्लेन करो, यानी बताओ। तो एक इलेक्ट्रॉन पर का चार्ज कितना होता है? 1.6 into ten to the power minus nineteen coulomb. और वो बोलता है इसको ईएसयू में कन्वर्ट करो। किसमें कन्वर्ट करो? ईएसयू में। तो इसका मतलब कूलम को स्टेटोकुलम में कन्वर्ट करना है। बहुत बढ़िया। तो क्या करेंगे? 1.6 into ten to the power minus nineteen coulomb को, कूलम को बदल देंगे three into ten to the power nine statocoulomb. तो अब कुल मिला के कितना हो गया? 4.8 into ten to the power minus सोलह गुना तीन फोर्टी एट, इतना स्टेटोकुलम। मजा आ गया। सवाल बनाएंगे ना सब फंडा क्लियर हो जाएगा। देखो सवाल ही जवाब है, हर सवाल का जवाब सवाल है। जितना सवाल करेंगे उतना मजा आएगा। सीट में दिया हुआ है क्वेश्चन, देखते हैं नेक्स्ट। हम्म, तो और मजेदार है। कहता है find the ratio of EMU to ESU. क्या कह रहा है? Find the ratio of EMU to ESU. Video को पॉज करके ट्राई करना है, ट्राई करना है वीडियो पॉज करके। बैक हो जाओ, आ जाओ। ईएमयू टू ईएसयू, यानी ईएमयू टू ईएसयू में बताना है। ईएमयू बोले तो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक यानी मोशन वाला, एब्सोल्यूट कूलम की बात करता है क्या? ईएमयू मतलब एब्सोल्यूट कूलम, ईएसयू का मतलब इलेक्ट्रोस्टैटिक्स वाला, अच्छा स्टेटोकुलम। इन दोनों में क्या रेशियो होगा, जल्दी से फटाफट बताओ। ऐसा कर देना, दोनों को कूलम में कन्वर्ट कर देते हैं, दोनों को क्या करेंगे, कूलम में कन्वर्ट कर देते हैं। तो देखे थे ना कि एक एब्सोल्यूट कूलम बराबर कितना हो जाएगा, एक एब्सोल्यूट कूलम बराबर, एक एब्सोल्यूट कूलम बराबर कितना? दस कूलम। नहीं समझ में आया? एक एब्सोल्यूट कूलम बराबर दस कूलम, एक कूलम बराबर one by ten absolute coulomb A B C. तो एक एब्सोल्यूट कूलम बराबर दस कूलम, यस। और एक स्टेटो कूलम बराबर, तो एक कूलम बराबर three into ten to the power nine stato coulomb था ना, तो एक स्टेटो कूलम बराबर कितना होगा, इधर से भाग आ जाएगा, हाँ, यानी हो जाएगा one by three into ten to the power nine coulomb. Coulomb में कूलम कट गया, तो क्या बच गया, ये जाएगा ऊपर three into ten to the power nine बन जाएगा टेन। यूनिट क्या होगा, चार्ज में चार्ज खत्म हो गया, कूलम बटा कूलम कट गया, तो कोई यूनिट नहीं बचेगा। अच्छा, इसको याद रखने का टेक्निक बताता हूँ। लाइट की स्पीड कितनी होती है? लाइट की, लाइट की स्पीड होती है speed of light, speed of light, speed of light अगर सी को बोलूं तो three into ten to the power eight metre per second होता है। दोनों कुछ कुछ ला दिए ना, इसको ये पुराना है, कैसे करेंगे? अच्छा, मीटर को सेंटीमीटर में बदले तो क्या ऐसा रहेगा, three into ten to power eight है, और मीटर को सेंटीमीटर में बदलेंगे तो कितना हो जाएगा, हंड्रेड मीटर को हो जाएगा सेंटीमीटर, और उसके बाद हो गया सेकेंड। अच्छा, ये three into ten to the power ten centimetre per second है, याद रख लेना, लाइट के स्पीड के बराबर होगा और उसका स्पीड का यूनिट सेंटीमीटर पर सेकेंड में हो जाएगा। याद कर लेना, E M U to E S U बराबर लाइट के स्पीड के बराबर। क्लियर है? नेक्स्ट करते हैं हम लोग, समझ में आ रहा है धीरे धीरे। ये कुछ बेसिक चीज है, आंकड़ा है, जैसे इलेक्ट्रॉन पर का चार्ज कितना होता है पते है, यानी एक इलेक्ट्रॉन पर का चार्ज कितना हो गया, निगेटिव में होता है, नहीं निगेटिव में 1.6 into ten to the power minus nineteen coulomb होता है इलेक्ट्रॉन पर का। प्रोटॉन पर का चार्ज कितना होता है, चार्ज इलेक्ट्रॉनिक चार्ज इतना हुआ ना, चार्ज ऑफ इलेक्ट्रॉन निगेटिव में होता है, इसी को हम लोग निगेटिव में प्राय बोलते हैं। अब प्रोटॉन पर का चार्ज कितना हो गया, प्लस हो जाएगा और यही हो जाएगा 1.6 into ten to the power minus nineteen coulomb, ये प्रोटॉन पर का चार्ज है। न्यूट्रॉन पर कितना चार्ज होता है, न्यूट्रॉन पर, अरे रे रे रे, इस पर तो कोई चार्ज ही नहीं होता है, न्यूट्रॉन पर जीरो कूलम होता है। वेरी गुड। और ये क्या है, positive and negative sign आर्बिट्री असाइंड बाय हाँ बेंजामिन फ्रैंकलिन। इन्होंने ही चार्ज का दो तरह होता है, दो टाइप होता है, दो तरह का होता है, एक पॉजिटिव तरह का, एक निगेटिव तरह का। बात करते हैं नेक्स्ट, हम लोग बात करते हैं इस पर टाइप्स ऑफ चार्ज पर। किस पर बात करेंगे? टाइप्स ऑफ चार्ज पर। कुछ कुछ बात लिखा हुआ है, दो तरह का चार्ज होता है, एक पॉजिटिव चार्ज और एक निगेटिव चार्ज। अब देखते हैं ये पॉजिटिव और निगेटिव चार्ज में क्या अंतर है, क्या मजा है दोनों को समझने में। देखते हैं, समझते हैं भाई चार्ज क्या होता है। एक चार्ज होता है पॉजिटिव टाइप का और दूसरा चार्ज होता है निगेटिव टाइप का। देखते हैं पॉजिटिव चार्ज और निगेटिव चार्ज में क्या अंतर है, क्या होता है चार्ज। एक बॉडी में माना इधर और एक बॉडी को माना इधर, एक बॉडी इधर और एक बॉडी इधर, एक बॉडी इधर और एक बॉडी इधर, दोनों को कलर थोड़ा बदल लेते हैं। नहीं मिट रहा है, एक मिनट। एक चार्ज इधर लेते हैं और एक चार्ज इधर लेते हैं, एक चार्ज इधर और एक चार्ज इधर, यानी एक बॉडी इधर और एक बॉडी इधर। अच्छा, दोनों का मास हम मान लेते हैं, इसका भी मास एम नॉट है और इसका भी मास एम नॉट है। और इस पर हम मान लेते हैं जितना नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन है उतने नंबर ऑफ प्रोटॉन है, और इस पर जितना नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन है उतने नंबर ऑफ प्रोटॉन है। तो बताओ ये कैसा रहा? न्यूट्रल हो गया। और ये भी कैसा हुआ? न्यूट्रल हो गया, यानी दोनों न्यूट्रल है। अब क्या करते हैं, ध्यान से समझना, ये पहले की बात है, ये कब की बात है? पहले। अब हम लोग बाद में करते हैं, बाद में क्या होता है, बाद में मतलब ये रहा और ये रहा। अब क्या करते हैं, यहां से यहां हम, यहां से यहां क्या करेंगे, इस पर से उस पर दो इलेक्ट्रॉन को पास करा दिए। कितना इलेक्ट्रॉन? दो इलेक्ट्रॉन को। यहां से यहां दो इलेक्ट्रॉन को भगा दिए। तो अब एक बात बताओ, इस पर अब इलेक्ट्रॉन की संख्या ज्यादा कि प्रोटॉन की संख्या ज्यादा, ये बताओ। क्लियर हो गया, इलेक्ट्रॉन कम हो गया ना, तो इलेक्ट्रॉन कम हो गया और प्रोटॉन ज्यादा हो गया, नहीं इलेक्ट्रॉन घट गया, प्रोटॉन तो उतने था, इलेक्ट्रॉन घट गया। और इस पर जितना इलेक्ट्रॉन था उस पर एक इलेक्ट्रॉन और दो इलेक्ट्रॉन और आ गया, तो पहले से इलेक्ट्रॉन की संख्या प्रोटॉन से ज्यादा हो जाएगा। अब देखो यहां से यहां जब दो इलेक्ट्रॉन गया तो यहां दो माइनस हो जाएगा, ये तो न्यूट्रल था तो दो गो इलेक्ट्रॉन जगह छोड़ दिया, तो यहाँ क्या हो जाएगा, दो प्लस हो जाएगा। तो बात क्या बन रही है, इसका मतलब हुआ कि जिस बॉडी पर निगेटिव चार्ज होगा उस पर इलेक्ट्रॉन की संख्या प्रोटॉन की संख्या से ज्यादा है, और जिस बॉडी पर पॉजिटिव चार्ज है उस पर इलेक्ट्रॉन की संख्या प्रोटॉन से कम है। इसीलिए बोलते हैं निगेटिव, किसी बॉडी पर निगेटिव चार्ज मतलब excess number of electron with respect to proton, यानी प्रोटॉन की तुलना में इलेक्ट्रॉन की संख्या ज्यादा है, यानी एक इलेक्ट्रॉन और इधर डाल देते, एक इलेक्ट्रॉन और, तो क्या होता है यहाँ पर तीन हो जाता है, यहाँ पर तीन को प्लस आ जाएगा। यानी किसी बॉडी पर निगेटिव चार्ज मतलब excess number of electron with respect to proton, यानी प्रोटॉन की तुलना में इलेक्ट्रॉन की संख्या ज्यादा होना, यानी निगेटिव चार्ज ज्यादा होना। और बॉडी पर पॉजिटिव चार्ज होने का मतलब क्या, तो देखो इलेक्ट्रॉन निगेटिव है अब प्रोटॉन पॉजिटिव है, इसका मतलब इलेक्ट्रॉन से ज्यादा प्रोटॉन होगा, तब ना पॉजिटिव और पॉजिटिव चार्ज होगा। हम्म, अच्छा एक बात बताओ, इसका मास और इसका मास में किसका मास ज्यादा होगा, कि पहले इतना बराबर मास होगा? पहले बरा पहले जितना मास था और अब जितना मास है दोनों बराबर है क्या? तो देखते हैं क्या होगा। तो पहले इसका मास कितना था एम नॉट, और इसका मास कितना था एम नॉट, अब का मास इसका कितना है, तो इसमें से दो इलेक्ट्रॉन तो निकल गए ना, कितने तीन निकाल दिए ना, तीन इलेक्ट्रॉन को निकाल दिए, कितना इलेक्ट्रॉन निकाल दिए, तीन इलेक्ट्रॉन निकाल दिए। तो इसका मतलब अब पहले एम नॉट मास था और तीन इलेक्ट्रॉन निकल गया, तो तीन इलेक्ट्रॉन के मास के बराबर इसमें मास में कमी आ जाएगी। और इसमें पहले एम नॉट मास था और अब तीन इलेक्ट्रॉन आ गया, तो तीन इलेक्ट्रॉन मास ऑफ इलेक्ट्रॉन यानी मास ऑफ इलेक्ट्रॉन तीन, यानी तीन इलेक्ट्रॉन का जो मास होगा ना अब ज्यादा हो जाएगा पहले से। हाँ, इससे तो एक बात का पता चलता है कि अगर किसी बॉडी को निगेटिवली चार्ज करेंगे तो उसको चार्ज करने में उसका मास को बढ़ाना पड़ेगा, यानी मास बढ़ जाएगा। यानी किसी बॉडी को निगेटिव चार्ज करेंगे तो उसका मास बढ़ जाएगा और किसी बॉडी को पॉजिटिव चार्ज करेंगे तो उसका मास घट जाएगा। क्लियर हो गया बात? यानी किसी बॉडी को निगेटिव चार्ज करना मतलब इलेक्ट्रॉन को देना, इलेक्ट्रॉन को देना मतलब मास को बढ़ा देना, यानी बॉडी पर निगेटिवली चार्ज होगा तो मास बढ़ जाएगा। और बॉडी को पॉजिटिवली चार्ज करने का मतलब बॉडी से इलेक्ट्रॉन निकालेंगे, जब बॉडी से इलेक्ट्रॉन निकालेंगे तो उसका मास भी निकाल रहे हैं एक तरह से, यानी इलेक्ट्रॉन पर तो मास है, तो यानी इलेक्ट्रॉन निकाल रहे हैं तो यानी मास भी निकाल रहे हैं, तो इसका मतलब इसका मास घट जाएगा और इसका मास बढ़ जाएगा। तो याद रखना, किसी बॉडी को निगेटिवली चार्ज करेंगे तो मास बढ़ जाएगा, पॉजिटिव चार्ज करेंगे तो मास घट जाएगा। एक क्वेश्चन देखते हैं ना, एक क्वेश्चन है आईआईटी का, उसको देखते हैं, मजा आ जाएगा। देखो।
स्लाइड में भी लिखा हुआ है positive charge negative charge. Charge दो तरह का होगा, एक पॉजिटिव होगा एक निगेटिव होगा। न्यूट्रल का मतलब हुआ नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन बराबर नंबर ऑफ प्रोटॉन होगा तो न्यूट्रल होगा, जितना इलेक्ट्रॉन उतने प्रोटॉन तो न्यूट्रल। पॉजिटिव चार्ज मतलब डिफिशियंसी ऑफ इलेक्ट्रॉन यानी इलेक्ट्रॉन की कमी, और निगेटिव चार्ज मतलब एक्सेस ऑफ इलेक्ट्रॉन मतलब इलेक्ट्रॉन की अधिकता। Positive charge it is the deficiency of electrons compare to proton. Negative charge वगैरह वगैरह सब तो सीख ही गए हैं। Charge change in mass on charging, clear है, ज्यादा कुछ बोलना नहीं है, बोले थे ना आरडी का सवाल देखते हैं, फंडा क्लियर होगा। एक, एक क्वेश्चन है ट्रू एंड फॉल्स का, ट्रू एंड फॉल्स करो तो ट्रू है कि फॉल्स है। कहता है टू आइडेंटिकल, दो आइडेंटिकल, एक मेटेलिक स्फीयर ये है और एक मेटेलिक स्फीयर ये है, exactly equal masses are taken, यानी इसका जो मासेस है, इसका जो मास है और इसका जो मास है दोनों एग्जैक्टली इक्वल है। पर लो one is given positive charge Q coulomb and other an equal negative charge, यानी इस पर प्लस क्यू चार्ज दिए, इस पर माइनस क्यू चार्ज दिए, तो कहता है उसका मास चार्ज करने के बाद डिफरेंट हो जाएगा, यानी दोनों शुरू में सेम मास था और दोनों को चार्ज के, इसको पॉजिटिव से इसको नेगेटिव, दोनों का मास में डिफरेंट हो जाएगा, बिल्कुल हो जाएगा। यानी इस पर से इस पर अगर लाएँगे तो इस पर से इस पर अगर माइनस क्यू लाएँगे तो यहाँ प्लस क्यू का जन्म हो जाएगा, है ना। तो इसका मतलब इलेक्ट्रॉन को लाए तो मास बढ़ जाएगा, इसका मास घट जाएगा, तो दोनों का मास क्या होगा, after charging mass are different, तो क्या बोलेंगे, यस ट्रू है। क्लियर हो गया। नेक्स्ट हम लोग ये देखते हैं, ये सब पता है तो चार्ज के बारे में, लाइक चार्ज क्या करता है, अनलाइक चार्ज क्या करता है, छोटा छोटा आइडिया देता हूँ मैं। लाइक चार्ज, चार्ज की कुछ प्रॉपर्टीज है ना, थोड़ा बहुत समझ लेते हैं। जैसे एक चार्ज है प्लस और दूसरा चार्ज है प्लस, एक चार्ज है माइनस, दूसरा चार्ज है माइनस। हम लोग प्रॉपर्टीज ऑफ चार्ज देख रहे हैं अभी, क्या देख रहे हैं, प्रॉपर्टीज ऑफ चार्ज। पहले तो देखे चार्ज कैसे किया जाता है वर्डी पर, अब चार्ज का प्रॉपर्टी, और एक है प्लस वाला और एक है माइनस वाला। अब बताओ ये प्लस प्लस क्या करेगा, क्या अट्रैक्ट करेगा, क्या नहीं, ये प्लस प्लस एक दूसरे को रिपेल करेगा, ये माइनस माइनस ये तो अट्रैक्ट करेगा नहीं सर, ये भी रिपेल करेगा, ये भी रिपेल करेगा और ये भी एक दूसरे को रिपेल करेगा। और ये बोलो बोलो दो तो रिपेल किया तो एक को तो अट्रैक्ट करना चाहिए ना सर, एक प्लस और एक माइनस अपोजिट है, अट्रैक्शन होगा दोनों के बीच में। तो क्या समझ में आया, सिमिलर चार्ज रिपेल करेगा और अपोजिट चार्ज अट्रैक्ट करेगा। फंडा क्लियर है। नेक्स्ट देखा जाए, वही सब फार्मूला है, रिपल्सन, निगेटिव निगेटिव धकेल दिया, पॉजिटिव पॉजिटिव रिपेल कर दिया, यानी इस पर इधर, इस पर इधर फोर्स लगा, इस पर इधर, इस पर इधर। अभी दोनों न्यूट्रल है तो कोई फोर्स नहीं लगा, ये, ये अपोजिट नेचर का था, दोनों अट्रैक्ट कर लिया, दोनों अट्रैक्ट कर लिया। नेक्स्ट देखते हैं हम लोग properties of charge. Charge is conserve, कुछ कुछ बात समझते हैं। कहते हैं charge is conserve. Charge is conserve का मतलब charge can neither be created nor be destroyed, can only be transferred. Total charge is on isolated main system. क्या हुआ इसका मतलब, देखो मान लेते हैं ये एक बॉडी है और एक दूसरा बॉडी है, और इस पर टोटल चार्ज है Q1 और इस पर टोटल चार्ज है Q2। एक पर कितना चार्ज है Q1 और दूसरे पर कितना चार्ज है Q2। अब क्या करते हैं ना, अब दोनों को हम लोग कनेक्ट कर देते हैं एक वायर से, ऐसे ऐसे वायर से कनेक्ट कर दिया। तो मान लेते हैं इस पर चार्ज हो गया Q1 dash और इस पर हो गया Q2 dash. तो शुरू का चार्ज कितना था, शुरू में चार्ज था Q1 plus Q2, अब बाद में कितना चार्ज हो गया Q1 dash plus Q2 dash. यही है आइसोलेटेड सिस्टम, यानी इस सिस्टम, ये तो दोनों बॉडी को एक सिस्टम मान लेंगे तो इस सिस्टम पर जो टोटल चार्ज होगा वो हमेशा कांस्टेंट रहेगा। यानी शुरू में दोनों मिला के Q1 plus Q2 था और बाद में भी दोनों को मिला दिए तो Q1 plus Q2 ही आया। तो कुछ सवाल बनाना चाहोगे? हम लोग कुछ सवाल बना लेते हैं तब कॉन्फिडेंस आएगा, मजा आ जाएगा। सवाल जितना बनाएंगे ना उतना कॉन्फिडेंस आएगा। क्या लिखा है, ट्रू फॉल्स क्वेश्चन है। कुछ क्वेश्चन में चार पांच सवाल दूंगा, ट्रू फॉल्स का फटाफट बनाना है। कहता है net charge of universe is conserve, यानी इस यूनिवर्स में, ब्रह्मांड में टोटल चार्ज जो होगा वो कंजर्व होगा। सही या गलत? अभी तो समझा है तुमको, नहीं समझा है। एक बॉडी ये है, एक बॉडी ये है, ये Q1 है और ये Q2 है। मान लेते हैं यही मेरा ब्रह्मांड है। क्या है? ब्रह्मांड, यूनिवर्स मान लेते हैं, यूनिवर्स, यूनिवर्स मतलब ब्रह्मांड। तो टोटल चार्ज जो है ना इस ब्रह्मांड में इतना है, तो दोनों मिलेगा तो क्या होगा, बाद में मान लेते दोनों में इंटरेक्शन भी हो जाता है, अगर मान लेते हैं इस तरह का, तो Q1 dash और Q2 dash होगा। अभी तो बताए इस ब्रह्मांड में जितना चार्ज होगा वो क्या होगा, आइसोलेटेड मतलब शुरू का चार्ज और बाद का चार्ज, ये बाद का हुआ और शुरू का दोनों बराबर होगा, क्योंकि टोटल चार्ज यूनिवर्स का कांस्टेंट रहेगा। Charge can not be created और डिस्ट्रॉयड, यानी चार्ज ना तो हम क्रिएट कर सकते हैं ना तो डिस्ट्रॉय कर सकते हैं, एक बॉडी से दूसरे बॉडी पर ट्रांसफर कर सकते हैं। तो क्लियर हो गया, क्या होगा, ट्रू की false? Net, net charge of universe is conserve, क्या होगा, ट्रू।
नेक्स्ट क्वेश्चन बना दे, बहुत मजा आएगा, सोच समझ के जवाब देना। नेक्स्ट क्वेश्चन सोच समझ के जवाब दो। कहता है total positive charge of universe is conserve, यानी इस यूनिवर्स में टोटल पॉजिटिव चार्ज जो है ना कंजर्व रहेगा। क्या है जवाब, ट्रू या फॉल्स? जल्दी से करो, ट्रू होगा कि फॉल्स होगा? इस यूनिवर्स में टोटल चार्ज कंजर्व होगा। मान लेते हैं ये यूनिवर्स है, ये यूनिवर्स है और इस यूनिवर्स में हाँ मान लेते हैं एक बॉडी है, इस पर है प्लस पांच कूलम और एक दूसरा बॉडी है इस पर है प्लस तीन कूलम और एक तीसरा बॉडी है इस पर है माइनस दो कूलम। इस ब्रह्मांड में क्यू नेट कितना है, क्यू नेट कितना है बताओ? पांच प्लस तीन माइनस दो, पांच तीन आठ में से दो गया तो छह कूलम हो जाएगा। Five coulomb plus three coulomb minus two coulomb, तो टोटल सिक्स कूलम होगा। क्यू पॉजिटिव कितना है, यानी पॉजिटिव चार्ज टोटल कितना है, पांच तीन आठ कूलम है। टोटल निगेटिव चार्ज कितना है, क्यू निगेटिव कितना है, क्यू निगेटिव वाला और क्यू पॉजिटिव वाला, तो पांच तीन आठ पॉजिटिव था और टोटल निगेटिव कितना है, माइनस दो कूलम है। तो अब ऐसा करो ना, दो को मिला दो, ये दोनों को मिला दो या सबको मिला दो। क्या करेंगे, सबको मिला दें या ये दोनों को मिला दो, तीनों को मिला दो, सबको मिला देते हैं, सबको मिला देते हैं। लेकिन ये यूनिवर्स तो यही है, यूनिवर्स नहीं बदला है, यही ये यूनिवर्स यानी ये सिस्टम में सबको मिला दिए। यानी एक कुर्सी था, एक टेबल था, एक बेंच था, एक मैं था, एक तुम था, और सबको मिला दिए। यानी एक पर प्लस तीन, एक पर प्लस तीन, फाइव, एक माइनस दो है, तो सबको मिला देंगे तो क्या होगा, टोटल चार्ज। तो टोटल चार्ज हो जाएगा, अब क्या हो जाएगा, इस पर सब मिला के छह कूलम हो जाएगा। टोटल चार्ज कितना हो जाएगा, पांच तीन आठ, क्योंकि शुरू का चार्ज बराबर बाद का बोले थे ना, बाद में जो टोटल चार्ज होगा, बाद में जो सो टोटल चार्ज होगा Q one dash, Q two dash, Q two three dash, बाद का चार्ज है टोटल। बाद का जो चार्ज होगा ना शुरू के चार्ज के बराबर फाइव प्लस थ्री माइनस दो यानी सिक्स कूलम हुआ। इसका मतलब बाद में टोटल चार्ज होगा सिक्स कूलम और टोटल पॉजिटिव चार्ज होगा six coulomb, total negative charge होगा जीरो कूलम। आ, यानी टोटल चार्ज कंजर्व रह गया, लेकिन टोटल पॉजिटिव, टोटल चार्ज छह था, अभी भी टोटल छह है, टोटल पॉजिटिव कितना हो गया यहाँ, यहाँ क्यू टोटल कितना हो गया, क्यू टोटल हो गया छह कूलम। अब, अब पॉजिटिव चार्ज कितना हो जाएगा, पॉजिटिव चार्ज, पॉजिटिव वाला चार्ज कितना हो जाएगा सिक्स कूलम, और निगेटिव चार्ज कितना हो जाएगा, निगेटिव चार्ज, निगेटिव चार्ज कितना हो जाएगा, इस बार तो निगेटिव चार्ज ही नहीं है ना, जीरो कूलम। इसका मतलब हुआ कि टोटल चार्ज तो जितना पहले था उतना बाद में रहेगा, लेकिन टोटल पॉजिटिव आठ था और टोटल पॉजिटिव छह है, टोटल निगेटिव माइनस दो था और टोटल निगेटिव जीरो हो गया। इसका मतलब टोटल चार्ज तो कंजर्व रहेगा यानी कांस्टेंट रहेगा, लेकिन टोटल पॉजिटिव कांस्टेंट नहीं रहेगा और टोटल निगेटिव कांस्टेंट नहीं रहेगा। क्लियर है? Total positive charge of universe is conserve, true की फॉल्स? फॉल्स ना। ये बना के देखो तो इसका क्या आंसर होगा, इसका आंसर देना है, इसका answer negative charge of any isolated system is conserved, यानी इस कोई भी आइसोलेटेड सिस्टम होगा उसका निगेटिव चार्ज कंजर्व रहेगा। अभी तो बताए थे, गलत ना हो गया, फॉल्स ना, टोटल निगेटिव चार्ज तो बदल जाएगा ना। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, क्या लिखा है, charge is always produced in pair. बिल्कुल सही, यानी अगर ये, ये बॉडी है, और देखो ये बॉडी है, दो बॉडी है, और दोनों पर अभी इस ये भी न्यूट्रल है और ये भी मान लेते हैं न्यूट्रल है, दोनों न्यूट्रल है, ये भी न्यूट्रल और ये भी न्यूट्रल, तो टोटल चार्ज कितना है, जीरो। अब मान लेते हैं कि इस पर से इस पर चार इलेक्ट्रॉन चला गया, तो इस पर क्या हो जाएगा, एक दो तीन चार प्लस हो जाएगा, और यहाँ एक दो तीन चार, चार इलेक्ट्रॉन के बराबर नेगेटिव चार्ज हो जाएगा और चार्ज इलेक्ट्रॉन के बराबर, यानी इस पर हो जाएगा माइनस फोर ई के बराबर चार्ज और इसमें प्लस फोर ई के बराबर चार्ज हो जाएगा। तो क्या देखा, पेयर में जनरेट हुआ कि नहीं, जितना निगेटिव पैदा होगा उतने पॉजिटिव पैदा होगा। Charge is always produced in pair, क्या हो जाएगा, हाँ, ट्रू। फटाफट एक सवाल और बना लेते हैं हम लोग, ये बड़ा मजेदार है। In all chemical reaction always equal number of positive and negative ion are can be created. Can be मतलब क्रिएट किया जाएगा, हमेशा equal number of positive and negative ion create किया जा सकता है हमेशा। सोच के जवाब दो, वीडियो को पॉज करना है और बनाना है एक बार। आ जाओ देखो, देखते हैं क्या सही है। मान लेते हैं लिया A L C L three, A L C L three हुआ और ये रिएक्शन किया तो क्या बन जाएगा, क्या बन जाएगा, ए एल पे प्लस थ्री हो जाएगा और plus three C L minus हो गया। हाँ, इसका मतलब पॉजिटिव चार्ज वाला एक आयन है, नहीं पॉजिटिव आयन एक है और निगेटिव, इसको बोलते हैं निगेटिव आयन, इसको बोलेंगे निगेटिव आयन, इसको बोलेंगे पॉजिटिव आयन। तो इसका मतलब हुआ केमिकल रिएक्शन में, इस केमिकल रिएक्शन में जितना आयन पॉजिटिव वाला है उतना ही आयन निगेटिव वाला नहीं है। तो इसका मतलब हुआ, कैसे कह दे कि equal number equal number of positive ion negative ion होगा। फंडा क्लियर है? हम्म, इसका मतलब फॉल्स हो गया ना, इक्वल नंबर नहीं आया, ये तीन गो निगेटिव आयन आया और एक पॉजिटिव आयन आया है। तो, तो मस्त नेक्स्ट क्वेश्चन देखना चाहोगे? यहाँ पर सारे सवाल को मैंने समराइज कर दिया है, जितना भी सवाल दिए ये एक जगह है रिवीजन। तो बताओ फटाफट, net charge of universe is conserved, true या फॉल्स? नहीं बता पा रहे हो तो जाके पीछे देखना। नेट चार्ज ऑफ यूनिवर्स हमेशा कंजर्व होगा, ट्रू। कहता है total positive charge of universe is conserve, total positive charge गलत, false. Total negative charge of isolated system is conserved, total negative ये भी ना फॉल्स हो गया। और उसके बाद का to in all chemical reaction, ये कहो charge is always produced in pair, ये तो सही है, ट्रू वाला है ये। उसके बाद in all chemical reaction always equal number of positive and negative ion created, true के फॉल्स? हम्म, फॉल्स। तो क्या आज यही तक रखते हैं, मिलते हैं अगले क्लास में। थैंक यू बच्चों, best of luck, bye bye.